आज पत्रकारिता काम तो कर रही है, बहुत सारे लोग काम अच्छा कर रहे हैं, लेकिं कहीं न कहीं जैसे सर ने कहा कि पत्रकारों के बच्चों को वो समय नहीं देपाते हैं, तो उन लोगों को भी और बागी जितने स्टूडेंट सक हमारे यह मेसेज पहुंचे जितने आज से 40 साल पहले, तो इंसान के पास बिगड़ने का बहुत रास्ते नहीं थे, ठीक है, बहुत लोग 19-20 में जाके, 22-20 में जाके, पैसा कमाने लगते हैं, तो चीक है, कुछ गलत रास्ते पकड़ लेते, कुछ बहुत चोटा सा प्रतिशत्ता, लेकिन आज अगर देखें 12-13 साल की बच्चे, बता निक कितने वलत रास्ते पकड़ते जा रहे हैं, उन सब को रोपना, संभालना, कि हम सब की साजी सामाजिक जिम्बेदारी है, और इसके लिए जरूरी है कि उनको time to time, सही उनकी energy को एक focused, कोई track मिले, जैसे जितने लोग बड़े हैं, जितने लोग अनुगमी है, तो सब की पहुंच भी बच्चों तक को नहीं चाहिए, अब जैसे आप लोग हैं, जतने लोग इस सभागार में बैठे हैं, आप लोग बहुत समरद है, आप लोगोंने बहुत ज्यादा काम किया, आज की जो पीड़ी है, उस तक आप लोगों का ध्यान देते थे, आज वैसे लोग नहीं रह गए है, हम लोगों को क्या करना पड़ता है, किताब बहुत सारी पुनानी चीज निकानन नहीं पड़ती है, कि पहले लोग किया सोच थे आज की पीड़ी कैसे बदाल दे गए है, आज की ईवा पीड़ी को सही ट्रैक पे रखने के लि तो हम लोग चाहते हैं जिसे मैं लिए टुछ फील करते हूं कि हम लोगों तक भी आप लोगों के कुछ इस तरह के माध्यम हो जो आप लोगों के रिच चीजे हम तक पहुंचे आज एक वैक्यूम क्रियेट हो गया है इस साइटी में बच्चा ऐसा नहीं है कि बिगड़ना चाहता है हर बच्चा चाहता है एक अच्छी जिंदगी जीए एक बहुत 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 ज्यादा है यसे उसके पास इस इंटरनेट पे बहुत सारी चीज़ें है उसे यह नहीं फ पड़ेगी आज का बच्चा बहुत जदी डिप्रेशन में चला जाता है 12-13 साल का बच्चा होता है मुझे स्ट्रेस हो गया एक्जाइटी होगी हम रोज अखबारों में पढ़ रहे हैं दस्वी क्लास का रिजल्ट आता है मैं जाने कितने बच्चे सुसाइड कर लेते हैं और कितने अटेंट में पोशिश करते हैं कि भही हम सुसाइड कर ले बच जाते हैं तो यह जो टेंडेंसी है कि एक माक्स का माग है और फासी पर रटगए बच्चे पंखे से लटगए इन सब का भी कारण कहीं न कहीं जलत जो एक डिरेक्शन बच्चे पकड़ दे हैं उनक सब लोगों की पत्रगारों की भी करीन हर समाज के हर वरिष्ट आत्मी की जम्में दाली है कि वो इस पीडी की नव्स को पकड़े ऐसा नहीं कि यह पीडी गलत है यह पीडी खराब है पीडी बहुत अच्छी है एंपक्ट यह जो अब पीडी है यह हमसे ज्यादा उंग कर जाता था और उसका सर्क्र बाहर के लोगों के साथ बनता था आज एक बच्चे को बहुत एक्स्पोजर थै एक तीन सार के बच्चे को चार सार के बच्चे को देखते हैं पेरेंट्स लेके कभी पहाडों की आत्राओं पे जा रहे हैं कभी वो बीकिस का पच्चे को सखर करा रहे हैं एक बच्चा 4-5 साल का है लेकिन उसने परवत पठान मैंना सब कुछ देख लिया संसाधन तो है लेकिन पेरेंट्स उस बच्चे को सिर्फ पैसे से सुविधाये देना सोचते हैं कि हमारी सिम्मेदारी पूरी होगे पेरेंट्स यह नहीं समझ पा रहे हैं कि इस बच्चे के साथ में टाइम भी स्पेंड करना है कहीं न कहीं पेरेंट्स को भी समझना पड़ेगा कि बच्चे को आप सिर्फ पैसे से संसाधन हुआया करा के एक अच्छी एक बढ़िया प्रिली का नि मेंगाई इतनी ज्यादा बढ़ दे है कि एक आदमी के कमाने से धर नहीं चल पाता और तो बराबरी पर आना पड़ेगा आभी रही है आज समाज का इक बड़ा हिस्सा ओर्टों का कमाई करता है लेकिन उस कमाने की दौड में उस भूख में पैसे कि में कहीं हमारे सामाजी पारिमानी कोल्यों दब गए है माएं बच्पन से ही बच्चों को आया के पास ठोड़ के या मेर्स के पास ठोड़ के और अपना ओफिस वर्क पे निकल जाती है उनकी भी कहीं ना कहीं आप कह लीचे मजबूरी है लेकिन यह सब तो समझना पड़ेगा कि उस मजबूरी के चलते कहीं ऐसा ना हो जिनके लिए हम यह साधन की पाने के लिगर चोड़ के बाहर निकले हैं वो पीडी ही नीचे रह जाए या पूपीडी की कहीं गज़त रास्ता ना पकड़े ज्यादातर लोग जो आज वर्किंग है माबा आप देखेंगे हमके बच्चे एक ड्रक्स क स्कूल क्योंकि मेरा अनुभव तो मैंने सरकारी नौकरी में भी सरकारी स्कूल में मैंने काम किया मैं टीचर थी सरकारी स्कूल में मेरी स्कूल में मेरी दिल्ली में गवर्मन स्कूल में टीचर हैं हम सब पैट के डिसकेशन करते हैं कि पीडी किस तरह जाली के बार तो लग कुछ इस तरह की चीज़ें लेकिन वो बेसिकली नशा बिक रहा है अब इस सब पे मिलके अदर काम नहीं किया जाएगा तो आने वले दोर में ये पूरी पीडी पूरी नसल खराब हो जाएगी तो बच्चों को बच्चों की एनर्जी को सही टाइम पे एक सही डिरेक्शन दे प्रेशन हमारे टाइम पे था लेकिन हमें लगता था कि पी अप्रेशन हमारे दोस्त कुछ भी गए उस जमाने में चाहता कि चार लोग एक बच्चा पिवड़ा हुए तीन विलके उस एक को भी सुधार लेते थे आज क्या हाल है चार बच्चे हैं चार का ग्या जाग अब देखना ये पड़ेगा कि अगर इस तरीके से पीडी पे हम लोग नहीं देंगे नहीं काम करेंगे तो आज से आने वाले 20 साल बात इस समाज सुसारिटी का क्या होगा ये दुनिया बहुत तेज गती से आगे जा देगे अगे अगर मैं ग्राफ की बात करू लगातार म वो कही नगी तो पिछड़ ही रहे हैं हम में और यॉर्प की सभ्यता संस्कृति को उठा के पढ़ते हैं प्राची नितिहास तो हम ज्यादा एडवांस थे हम ज्यादा कल्चर लोग थे हड़त्पन जो सिविलाइजेशन थी उस टाइम जितनी नॉलेज इंडिया में थी य उसमें चीक है कुछ चीजें आई कुछ चीजें अच्छी रही कुछ चीजें खराब हुई पर फाइनली अगर मैं आज की बात करूं तो आज सोशल वाल्यूस और जिसको मुझे कहना चाहिए कि इनसान की अपनी जो मॉरालिटी थी तो कही न कहीं ग्राफ अगर देखेंग कंड्रोल करना गलत है कि बच्चे को टाइम पर सभालना बहुत जुरूरी है आज की स्युवा प्यूडी को टाइम टू टाइम हमें एक सही डिरेक्शन देनी पड़ेगी ताकि पी उजा को सही दिशा में भटकने से बचे रहें और अपने आपको ये देखते चले कि एक उस दौर में तो बहुत ज़्यादा सुंदर समाज था देखिए ऐसा नहीं कि समाज हमेशा से परफेक्ट रहेगा परफेक्ट जसा को टर्म है भी है कोई भी इंसान परफेक्शन ता काम नहीं कर सकता और समय हमेशा कतीशील है बदबता रहेगा आज टेक्नोलोजिकली हम चीज़ें बहुत अच्छी है लेकिन अगर बात करो मानलीय मुल्यों की तो यह सब बहुत पीछे रहेगा उसके लिए हमारी प्यूडी को काम करना पड़ेगा और शिक्षा जगत से जोड़के ही दुबारा से मानलीय मुल्यों को हम पहला कर सकते हैं